तो आज हम कंटेंट सेलेक्टर के बारे में देखते हैं क्या है और हम उन्हें कैसे कर सकते हैं तो श्टार्ट करते हैं आज हम थो छोटी सी एक एक में देखते हैं कि हम अदैंट सेड़ेक्टर से हम चीजें कैसे अध्यूट करते हैं okay जो मौजूद हो आलरडी तो आप देख सकते हैं कि हमेरे पास एक टेक्स फिल्ड है हमारे पास कुछ नाम है ठीक है जैसे ही में Capital A Press करता हूं तो आप देख सकते हैं कि जु नेम है हमारे उनना का फस्लेटर जो है वो Capital है इसी जासे Highlight हो रहे है है रेट में जैसे ही मैं एच प्रेस करता हूं तो आप देख सकते हैं कि शहजाद में भी एच है महविश में भी एच है तल्हा में भी है इसी वजाद से हमारा तीनों लाइंस जो है वह शो हो रही है है एंड हम जैसे ही आई प्रेस करते हैं तो आप है मध विश में आ रहु है oh इम जैसे ही जैट करते हैं आप देख सकते हैं कि सरफ शहजाद में ही है तो यह था हमारा शोटा से एड़िया कि हूर आ है हमारा हम फर्देर देखते है कि हम एंप्लेमेंट कैसे करते हैं करते हैं वापस चलता है सबसे पहले हमें नेम चाहिए है आपने हम नेम भी बनाते हैं और आपको पताए कि हम जावा स्क्रिप्ट की लाइबरेरी जेक्यूरी यूज कर रहे हूं हुए हमारे पास जेक्यूरी अटेश हो आपकी में फाइल में एंड हम एक्स्टरनल स्क्रिप्टिंग पर काम कर रहे हैं आपको पताए कि मेरे पास स्क्रिप्ट.js के नाम से मैंने अपनी सेपरेट फाइल बनाई हुई है और जितनी भी स्क्रिप्टिंग है हम जावा स्क्रि अनौर्डर लिस्ट बनाते हैं हम एंड हम एलाइस बनाते हैं एलाइस मेंज शैजाद एमद एंड कॉपीपेस्ट करते हैं हम लिखते हैं मैविश फर्दराम तलह तालिप एंड हम लिखते हैं सिद्रा सिद्रा खालिद वापस चलते हैं रिफ्रेश करते हैं पेश को आप दिख सकते हैं कि हमारे पास याएस जा नाम आ चुके हैं जो हमने अभी बनाए हैं हम स्टाइलिंग पे जाते हैं एंड हम सबसे पहले अपनी यूएल को id देते हैं i.ola fome name की ID देते हैं हम and हम शीसे से पर जब जाएंगे तो id हम ने दिया हैश से call कर दूत вполне है सबसे पहले हम टेक्स्ट डेकोरेशन नन करेंगे यह वापस जाते हैं रफ्रेश करते हैं पेज को एंद हम पेडिंग जीरो पिक्जल्स करते हैं एंद मार्जिन हम जीरो पिक्जल्स करते हैं वापस जलते हैं रिप्रेश करते हैं आप देख सकते हैं हमारे पास फोर्नेम हैं बाइड़ फॉल्ट मार्जिन और वह पैडिंग है हमारे यो यॉयल को हमने मार्जिन और पैडिंग ख़तम कि और टेक्स्ट एक्षिशन नन कर दिया फिर हमें एक जाहिए तो हम टेक्स फिल्दा बनाते हैं ताइप रखते हैं उसकी टेक्स्ट ताक के आपको क्लेयर ने समझ में आए अपस रेफ्रेश करते हैं टेक्स फिल्द की बन चुकी है हम अपनी स्क्रिप्टिंग पे चलते हैं जैसे ही डॉक्यूमेंट रेडी हो तो हम इवेंट हैंडलर बनाते हैं जब हमारा डॉम रेडी हो डॉक्यूमेंट रेडी हो तो हम आईडी रेते हैं अपने टेक्स्ट को उसे नेम अंडर्सकोर सर्ष एंड हम सेलेक्टर बनाते हैं जब हैश से कॉल करवाते हैं नेम सर्ष डॉट की अप हमरे पास इवेंट है हम की अपका इवेंट हैं बनाते हैं जब की अप हो तो हमें फिलाल के लिए अलर्ट करवा दे वर्किंग रिफ्रेश करते हैं एंड प्रेस्ट करते हैं कोई भी तो आप देख सकते हैं अलर्ट हो रहा है देट मिन्स हमारी चीज़ें वर्क कर रही है प्रॉपर अलर्ट सिर्फ आपको समझाने के लिए होता है हम डिरेक्टली भी कर सकते हैं लेकिन आप ऐसा ही कीजिएगा कि स्टेप बाइस्टेप कोडिंग को चेक करते रही है ऐसी ना हो आपके पास वैल्यू आ नहीं रही है और आप जो है लगे हुए कि सर्च नहीं हो रहा है ओके तो आगे स्टार्ट करते हैं हम हम सेलेक्ट करते हैं जैसे ही तो बनाते हैं फस्ट अफ आफ ऑल हम नेम अंडर्सकोर सर्च के नाम से हम बनाते हैं जो वेल्यू हमें टेक्स्ट फील से मिल रही है मिल रही है फिलाल के लिए हम उसे अलर्ट में दिखाते हैं कि हमें हमारी वेल्यू आया आ रही है या नहीं आ रही है अब इससे देंगे हमने ए प्रेस किया आ रही है हमारी वेल्यू एंड जैसे ही हम फॉर्दर कोड़िश